गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम अपनी एसएसटी की क्लास में चैप्टर ट्वेल्व स्टार्ट कर रहे हैं, the age of the machines. बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हो और आप सभी ने पढ़ भी रखा है कि किस तरह से पहले जो आदि मानव था उसने किस तरह से पत्थरों को तेज किया, उनको जो ना नुकीला बनाकर लकड़ी की स्टिक्स में फिट करके वो टूल्स यानी कि औजार बनाता था और जानवरों को मारने के लिए वो यूज़ करता था। बाद में उसने हड्डियों से भी औजार बनाने सीखे थे। ठीक है बच्चों, चैप्टर स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में हम मशीनों के बारे में ही पढ़ेंगे। स्पेशल है जैसे स्टीम इंजन है। भाई स्टीम इंजन के आने के बाद जब बड़ी बड़ी मशीनें मतलब आ गई थी, फिर किस तरह से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई यानी कि औद्योगिक क्रांति। फिर हम मास प्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे, फूड फॉर मशीन्स यानी कि मशीनें फिर किस चीज़ से चलती हैं उस चीज़ के बारे में। फिर जो मशीन फूड है मशीनों का, जैसे पेट्रोलियम है, इलेक्ट्रिसिटी है या हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है, न्यूक्लियर एनर्जी, सोलर एनर्जी और बायोगैस और विंड एनर्जी, ये हमारे टॉपिक इस चैप्टर के अंदर आने वाले हैं। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। चैप्टर को ध्यान से सुनना, एक ही बार में आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं। And the first metal to be discovered was copper. जो सबसे पहली धातु खोज की गई थी वो थी बच्चों copper. Later they discover how to make bronze and alloy. बाद में उन्होंने खोज की कि किस तरह से दो धातुओं को मिल, मतलब भाई ब्रॉन्ज उन्होंने खोज कर लिया और फिर एक अलॉय बनाया उन्होंने, यानी कि मिश्र धातु बनाई। A mixture of two metal is called an alloy. जब दो धातुओं को आपस में मिलाया जाता है तो वो एक मिश्र धातु कहलाती है, जिसे हम एलॉय कहते हैं। It was made by mixing copper and tin. Copper और टिन को मिलाकर बनाई जाती है। It was harder than copper. ये कॉपर की तुलना में बहुत ही कठोर होती है। The discovery of iron was a very important one. लोहे की खोज जो थी वो बहुत ही महत्वपूर्ण थी बच्चों। Iron is harder than copper and bronze. लोहा कॉपर और ब्रॉन्ज की तुलना में यानी कि तांबे और कांसे की तुलना में बहुत अत्यधिक मजबूत था। Tools like axe, plough and saws were made from it. जितने भी औजार थे जैसे कुल्हाड़ी थी, हल था, फावड़े वगैरह थे, ये सब लोहे से ही बनाए गए। It was easier to plough land with these tools. इस तरह से जो है ना धरती को जोतना बहुत ही आसान हो गया था इन औजारों की सहायता से। Human beings began to practice farming with these tools. अब मानव था वो क्या करने लग गया था, इन औजारों का उपयोग वो खेती करने के लिए करने लग गया था। किन औजारों का प्रयोग बच्चों? यस, ब्रॉन्ज, सॉरी जो ये थे आपके एक्स, प्लो और साल्ज, यानी कि हल, फावड़े, कुल्हाड़ी वगैरह। They now settled in one place, they began to lead a comfortable life. इस तरह से मनुष्य जो है ना जगह जगह घूमने की बजाय एक जगह पर मतलब उसने बसना, बस गया था, वो एक जगह रुक कर सेटल हो गया था। अब उसकी लाइफ जो है ना और भी ज़्यादा आरामदायक हो गई थी। They had enough time to think new ideas. अब उसके पास जो है ना नई नई आइडिया सोचने के लिए भी समय उसके पास आ गया था। फिर आई बारी बच्चों स्टीम इंजन की। The discovery of steam as a source of power was one of the most important discoveries. Steam engine यानी कि भाप की खोज, सॉरी स्टीम था ना बच्चों, स्टीम यानी कि भाप की खोज सबसे महत्वपूर्ण थी, सबसे ए, मतलब एक कहते हैं ना सभी खोजों में सबसे महत्वपूर्ण खोज भाप की थी। बिफोर इट्स डिस्कवरी, इस खोज से पहले people use the power of their muscles और animals to do all work. आदमी क्या करता था भाप की खोज से पहले कि अपनी मांसपेशियों यानी कि स्वयं की ताकत का उपयोग करता था या जानवरों की ताकत से जो है ना काम करता था। In 1769 James Watt made an efficient steam engine. सत्रह सौ उनहत्तर में जेम्स वाट ने एक भाप का इंजन बनाया। The power to produce steam from water was supplied by coal which was more efficient than wood. यहाँ पर ये था बच्चों, जो स्टीम बनाई जाती थी वो पानी के द्वारा जो सप्लाई होती थी, पानी के द्वारा भाप बनती थी और उस भाप को बनाने के लिए कोयले का यूज, लकड़ी के बजाय कोयले का यूज किया जाता था। लकड़ी को जलाने की बज-, लकड़ी में को जलाने से इतनी ज़्यादा मतलब गर्मी पैदा नहीं हो पाती जितनी कि कोयला जलाने से होती है। तो इस तरह से कोयले को जलाकर जो है ना पानी को गर्म किया जाता था और भाप की पावर से वो इंजन चलता था। अ फ्यू ईयर लेटर, कुछ सालों बाद, the steam locomotive was made by George Stephens. Later petrol and diesel engine were developed. बाद में स्टीम लोकोमोटिव बनाया गया जॉर्ज स्टीफन्स के द्वारा। फिर उसके बाद में बच्चों पेट्रोल और डीजल इंजन भी आ गए। अब बारी आती है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी कि औद्योगिक क्रांति की। The industrial revolution began in England in the early nineteen century. Nineteen यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआत में ही औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई इंग्लैंड से। The steam engine made it possible to run big machines. Steam engine, अब स्टीम इंजन के द्वारा संभव हो गया था बड़ी बड़ी मशीनों को चलाना। Machines took up the work of animals and man. अब मशीनों ने आदमी और जो जानवर थे उनकी जगह पर काम करना शुरू कर दिया था।
Goods could be produce in large quantities now. अब चीज़ें जो है ना ज़्यादा मात्रा में बनने लग गई थी। They were cheap and good quality, वो सस्ती भी थी और उनकी क्वालिटी यानी कि उनकी गुणवत्ता भी बहुत अच्छी थी। The demand for the goods increased, इस तरह से चीज़ों की डिमांड बढ़ने लग गई। This led to beginning of the factory system. इस तरह से जब चीज़ों का मतलब वस्तुओं की मांग बढ़ी तो फिर उसके कारण क्या हुआ, फैक्ट्री सिस्टम आ गया, फैक्ट्री सिस्टम की शुरुआत हो गई। People from villages come to work in these factories and gradually big towns grew. इस तरह से गाँव के लोग जो है ना उन फैक्ट्रियों में काम करने के लिए आए और इस तरह से जो है ना क्या हुए, जल्दी ही बड़े बड़े टाउन बसने लग गए कि भाई अब गाँव से वो शहरों की तरफ आने लग गए फैक्ट्रियों में काम करने के लिए। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना बच्चों कि जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ वो इंग्लैंड से ही शुरुआत हुई थी उसकी। The change from homemade goods to machine made goods is known as the industrial revolution. अब ये बदलाव जो हाथ की चीज़ों की हाथ से बनी हुई चीज़ों की बजाय क्या हुआ था, मशीन मेड गुड्स यानी कि मशीनों के द्वारा बनी हुई चीज़ों का निर्माण होने लग गया था और इसी को औद्योगिक क्रांति का नाम दिया गया। अब बारी आती है बच्चों मास प्रोडक्शन की। मास प्रोडक्शन यानी कि बहुत अत्यधिक ज़्यादा मात्रा में बड़े पैमाने पर उत्पादन। A major change known as mass production took place due to better machinery. बहुत ज़्यादा एक जो मेजर चेंज था, सबसे बड़ा बदलाव था, उसको जाना गया मास प्रोडक्शन के रूप में, यानी कि बड़े पैमाने पर उत्पादन के रूप में, जिसका जो किसके कारण बेहतर हुआ था, यस मशीनरी के कारण। Mass production is the name given to the method of producing good in large quantity at low cost per unit. Mass production उस मतलब नाम दिया गया बच्चों उस मेथड को, उस प्रक्रिया को जिसमें चीज़ों का निर्माण किया गया बहुत बड़ी मात्रा में और उसकी जो लो कॉस्ट पर यूनिट यानी कि उनको बनाने में उन जो लागत लगती थी वो बहुत ही कम थी। The development of precision machines tools that could actually accurately shape metal part of the same shape and size made mass production possible. जो जो मशीन्स थी, मशीन्स जो औजार बनाती थी वो बिल्कुल एक्यूरेट शेप होते थे मेटल पार्ट्स के, बिल्कुल सेम साइज होता था, सेम शेप होती थी जो मशीनें उन चीज़ों का निर्माण करती थी। In the modern factory, a product such as a car assembled from a number of different parts. जैसे कि जैसे आधुनिक फैक्ट्री को अगर कहा जाए तो जो प्रोडक्ट है, जैसे किसी कार को असेंबल करना है from a number of different parts, तो एक कार में तकरीबन जो है ना एक ही प्रकार के पार्ट्स नहीं होते बच्चों, डिफरेंट पार्ट्स होते हैं और उनको असेंबल करने के लिए फैक्ट्री में क्या किया जाता है, Each part is exactly the same as the part that goes into the next car on the assembly line. Modern factory में जो असेंबली लाइन होती है, जैसे कार के अलग अलग पार्ट होते हैं बच्चों, और उन अलग अलग पार्ट्स का बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल मतलब कहते हैं ना कि ditto same as it is, भाई वही सेम साइज सेम जो है ना उसका शेप तो एग्जैक्टली होता है बच्चों, सेम होता है हर एक पार्ट को। जो जैसे नेक्स्ट लाइन की मतलब अगली लाइन में अगली कार में जो शेप और साइज का पार्ट लगा है वही उससे पीछे वाली लाइन की कार में भी होता है। तो इस तरह से जो मशीन थी, मशीन्स के कारण ही जो है ना मास प्रोडक्शन संभव हो पाया। अब है बच्चों मशीन्स के लिए फूड क्या, फूड फॉर मशीन्स। भाई मशीनों को भी तो खाने की ज़रूरत होती है, जिस तरह से हमें खाने के बाद ऊर्जा मिलती है इसी तरह से जो है ना मशीनों को भी खाने की ज़रूरत होती है। तो वो खाना कौन सा है, चलो पढ़ते हैं। From where do we get energy, हमें एनर्जी यानी कि ऊर्जा कहाँ से मिलती है? We get energy from the food we eat, हमें एनर्जी भोजन से मिलती है जो हम खाते हैं। Similarly machines get energy from coal and petroleum. इसी तरह से सिंपल है बच्चों, मशीनों को जो ऊर्जा मिलती है वो मिलती है कोयले और पेट्रोलियम से। Coal is found deep below the earth surface, कोयला धरती की गहरी सतह में पाया जाता है। It's take millions of years to form, इसको लाखों साल लग जाते हैं बनने में। We have limited source, limited reserve of coal, हमारे पास कोयल के जो स्रोत हैं कोयले के वो बच्चों लिमिटेड है यानी कि सीमित है। नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट है petroleum. Petroleum is also found under the earth surface, petroleum भी जो है ना पृथ्वी की अंदर नीचे सतह में पाया जाता है। It is refined to produce kerosene, petrol and diesel. Petrol को, पेट्रोलियम को रिफाइंड करके इससे केरोसिन, पेट्रोल और डीजल निकाले जाते हैं। फिर जो था बच्चों गॉटलिब डैमलर थे, उन्होंने क्या किया था, developed an engine which run on petrol. Gottlieb जो थे डैमलर थे, उन्होंने एक इंजन का निर्माण किया जो पेट्रोल से चलता था। It was use to run motor car, scooter etcetera. जो पेट्रोल इंजन था उसका यूज़ किया गया कार में, मोटर्स वगैरह, स्कूटर्स वगैरह में। फिर आए Rudolf Diesel. Rudolf Diesel invented the diesel engine. Rudolf Diesel ने डीजल इंजन का आविष्कार किया। Diesel is a product we get from petroleum. Diesel एक ऐसा उत्पाद है बच्चों जो पेट्रोलियम से प्राप्त किया जाता है। जैसे कि ऊपर दिखाया गया है ऑन रिफाइनिंग पेट्रोलियम, पेट्रोल को जब हम रिफाइन करते हैं, साफ करते हैं, तो हमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, डीजल, केरोसिन ऑयल और पेट्रोल। इस तरह से रुडोल्फ डीजल ने डीजल इंजन का आविष्कार किया था। तो ये सस्ता था पेट्रोल के मुकाबले। क्या बच्चों? डीजल। डीजल पेट्रोल के मतलब तुलना में बहुत ही सस्ता है। Railway engines, trucks, buses etcetera run on diesel. जितने भी हमारे रेलवे इंजन हैं, रेल के इंजन हैं, ट्रक्स हैं या बसेस वगैरह हैं, बड़े बड़े जो व्हीकल्स हैं वो सभी जो है ना डीजल पर चलते हैं। फिर बारी आती है बच्चों इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली। Electricity is a form of energy. बिजली भी एक ऊर्जा का ही फॉर्म है। It is use to run machines. बिजली से ही जो है ना मशीनी, मशीनों को चलाने के लिए भी बिजली का उपयोग किया जाता है। अब देखो जो ये एक्सपेरिमेंट है कि यहाँ पर ये एक्सपेरिमेंट में दिखाया गया बच्चों, बेंजामिन फ्रैंकलिन थे तो उन्होंने एक काइट एक्सपेरिमेंट से यानी कि एक पतंग के एक्सपेरिमेंट से जो है ना ये बताया था कि बादलों में जो बिजली कड़कती है उसमें वास्तव में बिजली है। तो ये चीज़ उसने इस एक्सपेरिमेंट के माध्यम से शो की थी। तो पढ़ते हैं चलो कैसे किया था उन्होंने। How was electricity discovered? बिजली का जो है ना, बिजली की खोज कैसे हुई थी? Once a man in London developed a toy called Leyden jar. एक बार लेडन नाम के व्यक्ति ने एक खिलौना डेवलप्ड किया, आविष्कार किया, मतलब बनाया, जिसका नाम था Leyden jar. It has two wires, इसके अंदर दो तारें थी, one in glass and other outside it. एक तो ग्लास के अंदर थी यानी कि जार के अंदर थी और दूसरी तार उसके बाहर थी। When these wires were joined sparks were produce. जब इन तारों को जोड़ा जाता था तो इनके अंदर से स्पार्क्स यानी कि चिंगारी निकलती थी। Benjamin Franklin heard about this toy. Benjamin Franklin ने इस खिलौने के बारे में सुना। ही थॉट, उन्होंने सोचा, that the charge in the Leyden jar was the same as the lightning flashes in the thunderstorm. उन्होंने सोचा कि जो चार्ज लेडन जार से, लेडन जार से मतलब था लेडन जार में, तो वही सेम फ्लैश जो है ना वो किसमें होती है? यस, जब तूफान आता है और जब बादलों की गड़गड़ाहट से जब बिजली चमकती है उस फ्लैश में भी वही चार्ज है, यानी कि वही चिंगारी उत्पन्न होती है। तो उसने ये प्रूव करने के लिए, टू प्रूव this, ऐसा प्रूव करने के लिए ही flew a kite in a thunderstorm. तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने जब तूफान आया तो उस तूफान में पतंग उड़ाई। क्या सिद्ध करने के लिए कि जो चार्ज यानी कि उस लेडन जार में जो स्पार्क्स आता है तो वही जो है ना जब बादल कड़कते हैं और बिजली चमकती है तो उनके अंदर जो थंडरस्टॉर्म के अंदर जो बिजली चमकती है उसमें जो स्पार्क्स है वो बिजली है। उसको सिद्ध करने के लिए उन्होंने स्टार्ट किया अपना experiment. He attached a piece of wire to the kite and a metal key at the other end of the thread. उसने क्या किया कि अपना पतंग जब उड़ाया तो उसकी वायर के साथ उन्होंने एक मेटल की जो है ना बाँध दी धागे के साथ। When there was a flash of lightning, जब जो है ना बिजली चमकी, he touch the metal key, तो उस बिजली ने क्या किया, उस मेटल की को टच किया। He got a strong shock, और इतनी जोर का झटका बेंजामिन फ्रैंकलिन को लगा था कि जैसे एक बिजली को छूने पर बिजली के करंट से लगता है वही झटका उनको लगा। This proved that lightning was electricity. इससे ये जो है ना मतलब बच्चों प्रूव हो गया था, साबित हो गया था कि जो बादलों के अंदर जो लाइटनिंग है उसमें भी बिजली है। फिर आए थे बच्चों Alessandro Volta. In 1800, an Italian scientist, Alessandro Volta, discovered that a continuous flow of electricity can be maintained through a battery. उन्होंने ये डिस्कवर्ड किया था कि भाई जब लगातार बिजली का प्रवाह किया जाए तो एक बैटरी जो है ना अपने अंदर से क्या कर सकती है, मेंटेन थ्रू ए बैटरी, बिजली का लगातार प्रवाह एक बैटरी के द्वारा वो किया जा सकता है, मेंटेन किया जा सकता है। Later generators were made to produce electricity. बाद में इसी सिद्धांत से जो है ना जनरेटर तैयार किए गए जो बिजली बनाते थे। कोयला, diesel, petrol etcetera are use to run the generators. Generators को चलाने के लिए कोयला, डीजल और पेट्रोल का यूज किया जाता था। Today we use electricity for domestic and commercial purpose. आज हम बिजली का उपयोग घरेलू और कमर्शियल पर्पज़ यानी कि जो फैक्ट्रियों में काम होता है, बड़े-बड़े औद्योगिक काम होते हैं, उसमें हम जो है ना बिजली का उपयोग करते हैं। As coal and petroleum are running out, की जैसे हमें पता है बच्चों कि कोयला और पेट्रोलियम एक दिन समाप्त हो जाएँगे, some alternative source of energy have been developed. तो उसके लिए जो है ना दूसरे वैकल्पिक साधन स्रोत जो है ना खोज लिए गए हैं एनर्जी के, जैसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी होता है बच्चों पानी के द्वारा बनाई गई बिजली। Hydro electricity does not cause any pollution. Hydro electricity यानी कि जल विद्युत जो है बच्चों वो कोई भी प्रदूषण नहीं करती। इस तरह से ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है कि किस तरह से बाँध से पानी गिराकर बिजली तैयार की जाती है।
When water is dropped with great force from a height from a height in onto a wheel or turbine it turns it. जब ऊंचाई से बहुत बड़ी मतलब ज़्यादा ऊंचाई से जब पानी ग्रेट फोर्स बड़ी ताकत के साथ गिराया जाता है ऊंचाई से तो वो व्हील और टरबाइन को घुमाता है। दिस प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी इस तरह से बिजली बनाई जाती है। डैम्स प्रोड्यूस हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बांधों के द्वारा जल विद्युत तैयार की जाती है। Dams are also known as hydro electric project इसीलिए जो है ना बाँध को हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का भी नाम दिया जाता है। नेक्स्ट आती है बच्चों न्यूक्लियर एनर्जी। न्यूक्लियर एनर्जी और atomic energy is produce by splitting an atom. Nowadays many countries use nuclear energy to produce electricity. Nuclear energy या एटॉमिक एनर्जी जो प्रोड्यूस होती है वो बच्चों एटम एटम के स्प्लिटिंग होने से बनती है। आजकल जो है ना बहुत सारे देश हैं जो न्यूक्लियर एनर्जी का उपयोग करते हैं बिजली बनाने के लिए। Nuclear energy is not easy to use. Nuclear energy इस्तेमाल में इतनी आसान नहीं है। ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है बच्चों की किस तरह से न्यूक्लियर एनर्जी से बिजली बनाई जाती है। फिर आता है हमारा सोलर एनर्जी यानी कि सौर ऊर्जा, जब हम सूर्य से एनर्जी प्राप्त करते हैं तो the energy we get from the sun is called solar energy. वो ऊर्जा जिस जो हमें सूर्य से प्राप्त होती है, सूर्य से मिलती है, उसको हम सोलर एनर्जी कहते हैं। Solar power is the conversion of energy from sunlight into electricity. विद्युत मतलब जो सौर ऊर्जा है बच्चों वो कन्वर्जन है यानी कि चेंज है किस को भी energy from sunlight to electricity, जो हमें सूर्य से प्राप्त एनर्जी है उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट यानी कि तब्दील कर देना। Either directly using photovoltaic, indirectly using concentrated solar power on a combination. क्या होता है कि जब हम डायरेक्टली यूज़ करते हैं फोटोवोल्टिक को तो और इनडायरेक्टली यूजिंग करते हैं कंसंट्रेटेड सोलर पावर और अ कॉम्बिनेशन। ये सोलर पैनल होते हैं बच्चों जिनसे जो है ना डायरेक्ट इन पर जब सनलाइट आती है तो उस सनलाइट से जो है ना क्या किया जाता है, यस एनर्जी यानी कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। Solar energy is used in solar cookers. Solar energy के यूज कहाँ कहाँ होते हैं, सोलर कुकर्स के द्वारा। Solar heaters for cooking and hot water. Solar heater से जो है ना खाना भी पकाया जा सकता है और पानी भी गर्म किया जा सकता है। It is also use to generate electricity with solar cells और heat engine with the help of solar panel. क्या किया जाता है सौर ऊर्जा से कि जो सूर्य से प्राप्त जो ऊर्जा है उससे इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है, किसके माध्यम से, सोलर सेल से, और हीट इंजन्स के माध्यम, heat engines with help of solar panel. जो हीट इंजन्स होते हैं वो सोलर पैनल्स के माध्यम से जो है ना वो काम करते हैं, उसकी सहायता से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस मतलब बनाई जाती है। नेक्स्ट आता है बच्चों हमारा बायोगैस। बायोगैस होता है एक गोबर gas plant. Biogas is produce from animal dung. Biogas किसके द्वारा बनाई जाती है? यस, जो पशुओं से गोबर मिलता है उससे। It is an excellent fuel which can be used for cooking, lightning bulbs etcetera. ये बहुत ही एक्सीलेंट यानी कि बहुत ही उत्तम तरह का जो है ना ईंधन है जो यूज़ किया जाता है खाना पकाने में, बिजली के बल्ब जो घर में होते हैं बल्ब जलाने वगैरह में किया जा सकता है। Many plants have been set up in villages all over the country. Biogas plant जो है ना गांव में बहुत जगह सेट किए गए हैं पूरे देश में। नेक्स्ट आती है हमारी wind energy. The force of wind is use to run wind mill. हवा की ताकत से जो है ना, विंड की ताकत से विंड मिल्स चलाए जाते हैं। Netherlands is famous for its wind mills. Netherland अपनी पवन चक्कियों के कारण ही फेमस है। इन इंडिया आल्सो, भारत में भी wind mills have been set up in coastal area. जो तटीय इलाके हैं भारत के, वहाँ पर भी ये पवन चक्कियाँ लगाई गई हैं। जब हवा से ये टरबाइंस घूमते हैं तो बच्चों इनसे एनर्जी प्रोड्यूस होती है। जो हमने इस चैप्टर में पढ़ा है बच्चों, वो दो ही मेन वर्ड आए हैं इसमें। एक तो आया है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और सेकंड आया है सोलर एनर्जी। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था change from hand made goods to machine made goods, कि वो बदलाव जो हाथ से बनी गई चीज़ों का जो है ना, हाथ से बनाई गई चीज़ें जो है ना मशीनों के द्वारा बनाई गई चीज़ों से तब्दील हो जाना। सोलर एनर्जी था the energy we get from the sun, जो ऊर्जा हमें सूर्य से प्राप्त होती है वो सोलर एनर्जी कहलाती है। जो इस चैप्टर में हमने पढ़ा है वो पढ़ा बच्चों कि कॉपर यानी कि तांबा सबसे पहली धातु थी जो खोज की गई। सेकंड जो लोहा था आयरन, आयरन डिस्कवर्ड मतलब खोज के बाद, लोहे की खोज के बाद जो है ना बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिली बेहतर औजार बनाने में। और इन्वेंशन ऑफ स्टीम इंजन यानी कि जब भाप के इंजन का आविष्कार हुआ तो उसने पॉसिबल किया बहुत बड़ी बड़ी मशीनों को चलाने में, और उससे ही जब बहुत बड़ी बड़ी मशीनें चलने लगी तो उससे बड़ी मात्रा में चीज़ों का उत्पादन हो पाया। चेंज फ्रॉम हैंडमेड गुड्स, हाथ से बनाई गई चीज़ों को जो ना जगह ले ली थी मशीन मेड गुड्स ने, मशीनों के द्वारा बनाई गई चीज़ों ने, और उसी को इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का नाम दिया गया यानी कि औद्योगिक क्रांति का नाम दिया गया।
फिर हम ने कहा कि we use energy of coal और पेट्रोलियम टू रन मशीन्स, मशीनों को चलाने के लिए कोयले और पेट्रोलियम का यूज़ करते हैं। As petroleum and coal are running out, जैसा कि हमें पता है कि भाई पेट्रोल और कोय पेट्रोलियम और कोयला दोनों ही जो है ना ख़त्म हो जाएँगे, तो उनकी जगह हमने अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी ये यूज़ करने चाहिए कि उनके अल्टरनेटिव होते हैं जो वैकल्पिक सोर्स होते हैं, यानी कि उनके स्थान पर हम इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। तो किन कौन सी सोर्स ऑफ एनर्जी का यूज़ करना चाहिए बच्चों? ये सोलर एनर्जी है, बायोगैस है या विंड एनर्जी है, इस तरह से, और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह, इन चीज़ों का यूज़ हमें करना चाहिए। अब आती है इसका बुक वर्क बच्चों। सबसे पहला ही क्वेश्चन है हमारा थिक एंड आंसर, तो स्टार्ट करते हैं हम। यस, फर्स्ट है बच्चों tick the right answer. In first है आपका the first metal to be used was, जो सबसे पहली मेटल्स थी वो थी बच्चों कॉपर। नेक्स्ट है the industrial revolution took place in England. Diesel engine was invented by, diesel engine किसने इन्वेंट किया था? यस, रुडोल्फ डीजल ने। The energy we get from water is called hydro energy. जो हमें वाटर से एनर्जी प्राप्त होती है वो होती है हाइड्रो एनर्जी। इस तरह से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बच्चों फिलिंग द ब्लैंक्स। तो उसमें हमें क्या करना है, ध्यान से देखेंगे। The energy we get from sun is called, yes, क्या लिखेंगे हम? Solar energy. तो यहाँ लिखेंगे हम सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी। इस तरह से आप इसको इधर कर देंगे, लिख नहीं पा रही मैं। नेक्स्ट है बच्चों हमारा bronze is a mixture of copper and tin. Next में हम लिखेंगे फिर tin, T I sorry T I N tin. Next dash is the energy we get from water. Water से हमें कौन सी एनर्जी प्राप्त होती है? यस, हाइड्रो एनर्जी। तो आप लिखेंगे इसमें, यस, इधर करेंगे इसको, तो यहाँ लिखेंगे आप hydro energy, H Y D R O, hydro energy is energy we get from water. Battery was invented by, battery किसके द्वारा इन्वेंट की गई थी? यस, बैटरी इन्वेंट हुई थी बच्चों एलेसेंड्रो वोल्टा। ये इसके अंदर आप लिख देना किसमें? यस, क्वेश्चन नंबर फोर पर। कोयल एंड पेट्रोलियम, यहाँ क्या लिखोगे आप? Yes, petroleum.
Coal and petroleum, fifth में पेट्रोलियम लिख दोगे आप और इस तरह से आप लिख देना। फिफ्थ ने नेक्स्ट में है आपका जो सिक्स्थ है, सिक्स्थ आपका dash was constructed across rivers to produce hydro electricity. तो यहाँ आएगा आपका यस डैम, तो यहाँ क्या लिखेंगे आप, डैम। नेक्स्ट में सिक्स में। इस तरह से नेक्स्ट आता है आपका ट्रू फॉल्स। ट्रू फॉल्स में आप बताएंगे coal and petroleum will last forever. Last forever, ये कोयल और पेट्रोलियम ये लास्ट तक चलते रहेंगे, नो इट इज फॉल्स। तो आप यहाँ लिख दोगे, अ, फॉल्स। तो पहले इनको सबको इरेज कर देते हैं। तो चलिए इसमें बताते हैं आपको अभी। तो यहाँ लिखोगे आप coal and petroleum will last, तो यहाँ लिखोगे आप फॉल्स। नेक्स्ट है आपका machine made goods were expensive and cheap quality, false. Machine made good तो बच्चों क्या थी, चीप थी और बेटर क्वालिटी में थी, तो ये भी आपका फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट है dam produce hydro electricity, yes. Next है electricity is a form of energy, yes. तो आपके, अ, फर्स्ट और सेकंड है फॉल्स, थर्ड और फोर्थ रहेंगे आपके ट्रू। इस तरह से फिर हम नेक्स्ट करते हैं, किस पर चलते हैं बच्चों, यस मैच द फॉलोइंग पर। मैच द फॉलोइंग में रहेंगे आपके, अ, चलिए देखते हैं, तो स्टार्ट करते हैं। बैटरी है, बैटरी, अ, किस से मिलाएंगे हम, बैटरी को किसने इन्वेंट किया था बच्चों, यस बैटरी को इन्वेंट किया था आपका यस एलेसेंड्रो वोल्टा। बैटरी को आप डी से मिला दो। ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज क्या थी, यस ब्रॉन्ज मिलकर बनी थी कॉपर और टिन से, एक अलॉय व्हील थी। बेंजामिन फ्र-, फ्रैंकलिन ने किया था कि ला-, जो लाइटनिंग कंडक्टर उन्होंने यूज किया था। इस तरह से एनिमल डंग से बनी थी यस बायोगैस। जेम्स वॉट ने किया था स्टीम इंजन का और सोलर एनर्जी सन से। इस तरह से आपके ये, अ, फिलिंग, अ, मैच द फॉलोइंग है बच्चों, और जो आपके लास्ट जो क्वेश्चन आंसर हैं वो तुरंत आपको ही सेंड कर दिए जाएंगे।